नमस्कार दोस्तों, आज एक बार फिर हाजिर हूँ आपके सामने कुछ नया लेकर। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी त्रुटियों के बारे में जो हम लोग हिंदी लिखते समय अक्सर कर जाते हैं। इक्यावन वर्ण संबंधी त्रुटियाँ। जी हाँ, बहुत ज़रूरी है कि प्रत्येक शब्द शुद्ध लिखा जाए और प्रत्येक वाक्य का गठन भी शुद्ध हो। आज मैं कराऊंगी आपको शब्द जो शुद्ध कैसे लिखे जाते हैं। हिंदी भाषा विश्व की सर्वाधिक वैज्ञानिक भाषा है, क्योंकि जैसे हिंदी बोली जाती है वैसे ही लिखी जाती है। तो आपसे मेरा निवेदन है कि आप हिंदी को शुद्ध बोलने का प्रयास करें, तभी आप शुद्ध लिख पाएंगे। तो दोस्तों, मैं जल्दी से बता देती हूँ आपको कौन-कौन से शब्द आप लोग अक्सर अशुद्ध लिखते हैं और उसके शुद्ध कैसे होते हैं। अत्याधिक, अत्यधिक, यहाँ आ की मात्रा नहीं लगेगी। वृत्यानुप्रास नहीं, वृत्त, वृत्त से बना यानी गोल गोल, बार बार। वृत्त अनुप्रास, वृत्त्यनुप्रास, संधि इसमें मिल गई। वृत्त प्लस अनुप्रास, वृत्त्यनुप्रास। अनिष्ट नहीं होता, ठ की जगह ट होगा, अनिष्ट। किसी का अनिष्ट ना करो, बुरा ना करो। अनुग्रही, देखिए ग्रह, ग के नीचे पैरों में जो र लगाया है वो ग्रह है, हमारे नौ ग्रह हैं उससे संबंधित है ये, लेकिन ये अनुग्रह, ग के पैरों में री, ऋषि वाला री हो जाता है। देखिए ये यानी गृही, घर, घर के लिए ग के नीचे ऋषि वाला री और ह, तो घर से बना है। आप हमारे घर पधार कर हम पधार कर हमें अनुगृहीत करें, ना कि अनुग्रहित। हम गलत बोलते हैं। अधीन नहीं, अधीन नहीं, अधीन, वह हमारे अधीन नहीं है। आशीर्वाद तो बहुत ही लोग गलत लिखते हैं, अशुद्ध लिखते हैं। आशीर्वाद, यहाँ शाह के ऊपर र नहीं आएगा, वा के ऊपर र आएगा। मैं ये बार बार बताती हूँ, आशीर, वा के ऊपर र, आशीर्वाद। आकृष्ट नहीं होता, आक्री, क्री, क्री, देखिए क्री, आकृष्ट, क के ऋषि वाला र, क के नीचे। आई, आई नहीं, वह आई। आखिरी पन्ना, आखिरी पृष्ठ, आखिरी नहीं आखिरी, ख के ऊपर छोटी की मात्रा।
अतिथि, अतिथि बोलते हैं हम लोग, अतिथि कब जाओगे, अतिथि कब आओगे। अतिथि, तिथि, जिसकी कोई तिथि ना हो, तो थ के ऊपर छोटी की मात्रा, अतिथि। ऐतिहासिक नहीं, देखिए इतिहास होता है, आप कहोगे ऐतिहासिक होना चाहिए, नहीं। जब इतिहास से हम बदलते हैं, ऐतिहासिक लिखते हैं, हम उसको लिखना चाहते हैं, ऐतिहासिक नहीं लिखा जाता, ऐतिहासिक इमारत। स्नान नहीं, अक्सर कुछ क्षेत्रों में स्नान, स्कूल बोलते हैं, गलत बोलते हैं और लिखते भी फिर गलत हैं। स्नान, स्नान, ई नहीं आएगा। उपस्थिति, स्थिति, स्थिति में देखिए त में छोटी की मात्रा सुनाई दे रही है आपको, तो यहाँ त में छोटी की मात्रा आएगी, बड़ी ई की मात्रा नहीं, गलत है। उपस्थिति, हाजिरी जिसको बोलते हैं, ये बहुत लोग गलत लिखते हैं। उपरोक्त, ऊपर ओक्त नहीं, उपरयुक्त, उपरयुक्त, उक्त, ऊपर जो कहा गया है उपरयुक्त, ऊपर, उ प र यु क त, उपरयुक्त। ऐक्यता कुछ भी नहीं है, एकता होता है या ऐक्य। जागृत नहीं, जागृत, ऋषि वाला री। छठवां, छठवां क्या होता है? कुछ भी नहीं, छठा, छठा है ये, छठा भाग। और देखिए, ये देखिए, ये तो बहुत लोग गलत करते हैं, मैं भी गलत लिखती थी, लेकिन गलत नहीं लिखना चाहिए। तत्व, देखिए बोलिए तत्व, तत्व, यानी तीन बार त आया, एक बार पूरा, दो बार आधा, तत्व, तत्व, तो त बड़ा पूरा, उसके बाद दो बार आधा त और व। खींचना, अक्सर बोलचाल की भाषा में कहते हैं खींचना नहीं, खींचना। ख के ऊपर बड़ी की मात्रा और बिंदु, खींचना। ठंड, ढ नहीं, देखिए ढ ढक्कन वाला और ड, इनमें अंतर, डमरू वाला। ठंड बोलते हैं ठंड, कहीं बोलते हैं ठंड, हा आ गई, ठंड नहीं, ठंड लग रही है। एकत्रित गलत, एकत्र हुए हम सब। एक देखिए कठिन, बहुत कठिन कार्य है, नहीं कठिन कार्य, ठ में छोटी की मात्रा। उद्दत, द, दो बार द, देखिए आधा आधा ऐसे लगा रखा है, एक आधा एक पूरा। उद्दत नहीं होता, उद्यत, द आधा फिर य पूरा, द और य से मिलकर उद्यत, देखिए ऐसे लिखा है। और एक है कर्म, कर्म नहीं होता, कर्म अच्छे करो, कर्म, देखिए मैं सही बोल रही हूँ ना, कर्म। तो अभी मैं फिर और आपको आगे पढ़ाती हूँ।
तो देखो मित्रों, अब हम आगे चलते हैं। देखिए कहाँ। कंप्यूटर मोबाइल में चाँद बिंदु ढूंढना बड़ा मुश्किल लगता है लोगों को, लेकिन है उसमें चाँद बिंदु। तो कहाँ में बिंदु नहीं है, कहाँ में चाँद बिंदु लगेगा, कहाँ। और कवित्री तो बहुत सारे लोग गलत लिखते हैं, य के ऊपर छोटी की मात्रा आती, कवयित्री, वह कवयित्री है। घनिष्ठ, वह मेरा घनिष्ठ मित्र है, घनिष्ठ नहीं घनिष्ठ, ठ ठ आएगा, ये आप ध्यान दें। अच्छा देखिए तैयार, ये तो बहुत लोग गलत लिखते हैं, तैयार, देखिए बोलिए तैयार, तई, त के ऊपर जब दो मात्राएं लग जाती हैं बड़ी आई की, तैयार, तो आधे य की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि पहले से ही दो मात्राएं ऊपर देखिए एक ही लगा दी। ब्रिज, ब्रिज नहीं ब्रज, ब्रज भाषा, ब्रजवासी, ब के नीचे र। एक और देखिए भगवत, भगवत नहीं भागवत, क्या आपने भागवत पढ़ी है, भ के आगे आ की मात्रा। तालाब, तालाब नहीं तालाब। और ये देखिए दृष्टा नहीं, दृष्टि होता है, लेकिन जब आप इसको कहते हैं वह दृष्टा, दृष्टा, ये दृष्टा हो जाता है। देखिए दृष्टा कैसे लिखा है। अब दृश्य, अब आप कहेंगे दृश्य में आपने ऐसे क्यों कर दिया, देखिए दृश्य में री आ जाता है, दृश्य, देखिए द के पैरों में री, इस तरह वाला, ऋषि वाला। पैतृक, ये भी पैत्र, त्र, ये आप कहोगे बोलने में तो ठीक लिखा हमने, पैत्र आएगा नहीं, त्रिशूल वाला त नहीं, त्र नहीं, पैतृक, बोलना ठीक सीखें, पैतृक संपत्ति, पैतृक संपत्ति नहीं बोलते, पैतृ, ऋषि वाला र। प्राप्ति, प्राप्ति नहीं प्राप्ति, हमें धन की प्राप्ति हुई, प में छोटे, देखिए अब त में छोटे की मात्रा लगेगी ना कि बड़े की। पूजनीय नहीं होता, देखिए पूज्य, वह मेरे पूज्य हैं, लेकिन पूजनीय हैं, पूजनीय, पूजा करने योग्य। प्रमाणिक, देखिए लोग गलत लिखते हैं, प्रमाणिक नहीं प्रामाणिक, प्रामाणिक तथ्य, प्रा आ की मात्रा लगेगी। एक कई बार लोग बोलते हैं कढ़ाई दियो, कढ़ाई, कढ़ाई नहीं कढ़ाई, ड़ के नीचे बिंदु। बहुत ध्यान रखना पड़ता है छोटी छोटी बातों का। विशेष देखिए गलत लिखा है, ब विशेष नहीं विशेष, विशेष, इक्कीस वाला श और फिर षटकोण वाला श, विशेष।
अब वाग्मय यानी साहित्य को बोलते हैं वाग्मय, देखिए कैसे लिखा है। यहाँ ड के नीचे ग नहीं आएगा, हलंत आएगा, देखिए। वाग्मय, ये बहुत ही अच्छा शब्द है, साहित्य का अर्थ वाग्मय। सिफारिश, देखिए अक्सर लोग बोलते हैं सिफारिश करिए, सिफारिश नहीं, सिफारिश सिफारिश, सफारिश। ये बोले, बोलिए ठीक, सिफारिश। एक है देखिए वायु वायु, गरम वायु नहीं, वायु, या में छोटे ऊ की मात्रा। एक है वर्ग, कौन से वर्ग में पढ़ते हो? वर्ग नहीं, वर्ग में, वर्ग, व। देखिए अब ये बहुत ही ज़रूरी हिंदी, ह के ऊपर हिंदी नहीं आती, मानक है हिंदी, ह के आगे छोट आधा ना, हिंदी। स्त्रियां, स्त्रियां नहीं, स्त्रियां, कैसे बोलते हैं हम सभी स्त्रियां, स्त्रियां, लोग ऐसे गलत बोलते हैं, तो गलत ना बोलिए, स्त्रियां, सभी स्त्रियां यहाँ आ जाइए। देखिए आधा स इससे पहले छोटी की मात्रा लगेगी, स्त्रियां। साहित्यक नहीं होता, साहित्यिक। ये देखिए ह में भी छोटी की मात्रा और आधा त में भी छोटी की मात्रा, छोटी की मात्रा वैसे या के ऊपर तक लेनी चाहिए। सन्यासी तो बहुत लोग गलत लिखते हैं, वो सोचते हैं कि बिंदु लगा दिया तो आधा ना क्यों लगाएं, दोनों ही लगेंगे सन्यासी में, स के ऊपर बिंदी और आधा न, सन्यासी, संन्यासी बोलते हैं वैसे। सूची पत्र नहीं होता, सूची पत्र, च के ऊपर बड़ी ई की मात्रा। ये देखिए लोग गलत लिखते हैं, कैसे लीजिए नहीं, लीजिए, ला में बड़ी की मात्रा, जा में छोटी की मात्रा और ए, लीजिए। ये देखिए ध्यान से, हंसना नहीं, हंसना। अगर मैंने ये बिंदु लगा दिया तो हंसना हो जाएगा, हंस, हंस पक्षी, और ये हंसना, हा के ऊपर चांद बिंदु। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो? पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आगे मैं आपको पढ़ाऊंगी वाक्य को कैसे आप गठित कीजिए कि वे शुद्ध हों। जी हाँ, तो YouTube channel doctor Anju Dua Gemini पर आप अपने कमेंट्स भी लिख सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे अगली कड़ी के साथ। नमस्कार।